दोस्तों, Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक नए मॉड्यूल के साथ आ चुके हैं सॉलिड ज्योमेट्री पर। आप सभी लोगों से सबसे पहले मेरा रिक्वेस्ट है कि आप जितना वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, अपना प्यार दिखा सकते हो, जितना लोगों तक शेयर कर सकते हो, तो प्लीज जल्दी जल्दी कर दो, क्योंकि आप देख सकते हो कि रात के 11 बजे मैं आपके लिए वीडियोस रिकॉर्ड कर रहा हूं, क्योंकि आपको पता होगा कि अब मेरे ऑफलाइन बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं और मैं घर पे ही 8:30 के आसपास आ रहा हूं। उसके बाद मैं अपने इलेवन, ट्वेल्थ, टेंथ, नाइन्थ ये सब वीडियोस रिकॉर्ड करता हूं। Then उसके बाद मैं आपके लिए भी वीडियो रिकॉर्ड करता हूं, क्योंकि मैं आपको उतना ही इंपॉर्टेंस देता हूं, क्योंकि आप हमें प्यार और सपोर्ट बहुत अच्छा कर रहे हो। तो दोस्तों ऐसे ही करते रहो कि मेरे अंदर एक आपके लिए मोटिवेशन रहेगी, जिससे मैं रात भर आपके लिए काम करूं, आपके लिए वीडियोस बनाते रहूं। ऑलरेडी मैंने मॉड्यूल नंबर थर्ड कंप्लीट कर दिया, module number fourth curve tracing वाला भी कंप्लीट कर दिया। हाँ, उसके अंदर पैरामेट्रिक कर्व का एक टाइप का क्वेश्चन है, वो मुझे लेना है, वो भी जरूर एक दो दिन के अंदर वीडियोस बना दूंगा, इसके नीचे अच्छे कमेंट देख के। Then इसके बाद लास्ट वाला जो मॉड्यूल है डबल इंटीग्रेशन हमने 100% कवर कर दिया। हाँ, ट्रिपल इंटीग्रेशन कवर कर दिया, पर उसके अंदर कुछ टॉपिक्स मुझे बनाना है, तो वो भी मैं करके आपको बहुत अच्छे से वीडियोस प्रोवाइड कर दूंगा। और ये मॉड्यूल भी हम स्टार्ट कर रहे हैं और कोशिश करेंगे जल्दी ये मॉड्यूल कवर करने के लिए। आज हम first topic Cartesianspherical polar and cylindrical coordinate system देखने वाले हैं। पूरे बेसिक से दोस्तों, वन बाय वन पूरे के पूरे फॉर्मुलेस सब कुछ मैं आपको याद कराते जाऊंगा, ट्रिक वाइज कैसे याद रखना है सब कुछ बताते जाऊंगा। तो दोस्तों कहीं पे भी अगर कार्टेशियन coordinate system है तो आपको पता है कि x comma y comma z। Spherical polar system, हाँ एक और चीज कि मैं देखो आपको बहुत ज्यादा बर्डन में नहीं डालना चाहता कि ये स्फेरिकल पोलर सिस्टम का मैं डायग्राम बनाऊं फिर आपको सब बताऊं। देखो लास्ट टाइम है, आपको इतना सब कुछ दिमाग में रखने की कोई जरूरत नहीं। उसके बाद भी आप बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करोगे, फुल मार्क्स स्कोर करोगे। जितना आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उतना मैं बताते जा रहा हूं। अब दोस्तों यहाँ पे एक्स वाई जेड आपको यहाँ पे वैल्यूज इसके याद कर लेने हैं। यहाँ पे देखो ये आर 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 इतना आपको याद हो गया। Then दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, साइन थीटा, यहां पे भी दोस्तों साइन थीटा, और दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा कॉस थीटा। I think आपको याद हो गया, साइन साइन कॉस। अब दोस्तों बीच वाला हमेशा याद रखना कि बीच वाला जो वैल्यूज है वो सेम होगा, मतलब यहाँ साइन है तो यहाँ पे भी दोस्तों साइन आएगा, बस यहाँ पे साइन फाई हो जाएगा। ये डिफरेंट है तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा कॉस फाई। I think मैंने आपको याद करवा दिया, तो इसको अगर एक दो बार आप लिखोगे तो याद हो जाएगा। अब दोस्तों हमेशा याद रखना स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट हमेशा उसमें पहले आर आएगा, then theta आएगा, then phi आएगा। जैसे यहाँ पे एक्स आता है, वाई आता है, जेड आता है, तो इसमें आर थीटा then phi. अब दोस्तों यहाँ पे x equal to y equal to z equal to, बहुत इजी है। देखो यहाँ पे z equal to z, इसका तो कोई दिक्कत नहीं है। अब x and y में दोस्तों यहाँ पे जो भी ग्रीन कलर में दिखाई दे रहा है ना वही लिख दो, बस r के साथ। देखो यहाँ पे r लिखा, ग्रीन कलर में यहाँ पे क्या दिख रहा है दोस्तों कॉस फाई लिख दिया, r लिखा, यहाँ पे ग्रीन कलर में क्या दिख रहा है दोस्तों साइन फाई हो गया।
और इसमें यहाँ पे देखो रो, इसे आप कोई भी नोटेशन बोल सकते हो जो आप प्रोनाउंस करोगे कोई भी चलेगा। यहाँ पे फाई और यहाँ पे जेड। तो इस फॉर्मेट में आपका ये क्या है दोस्तों, cylindrical coordinate system है। तो ये थोड़ी बहुत चीजें आपको याद कर लेनी है। अब देखो कुछ मैं बेसिक चीजें बता रहा हूं जो आपके आगे वाले लेक्चर्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसके बाद वाला जो मेरा लेक्चर होगा स्पीयर के ऊपर होगा और वो आपके एग्जाम का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, स्पीयर बाद में कोन। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके लिए यहां से जो ट्वेल्थ के कुछ बेसिक्स हैं वो सब जरूरी है और सब कुछ मैं यहाँ पे आपको करवा दूंगा। आपको ट्वेल्थ के बुक की कोई जरूरत नहीं है, अगर आपने ट्वेल्थ में नहीं भी पढ़ा होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे देखो डिस्टेंस फॉर्मूला, अभी तक हम टेंथ में हमने देखा था टू पॉइंट का डिस्टेंस, अब यहाँ पे थ्री पॉइंट का डिस्टेंस है, कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करो दोस्तों, इसमें से इसको माइनस करो। देखो यहाँ पे टू माइनस वन, देखो two minus one whole square plus, अब यहाँ पे क्या है दोस्तों माइनस वन है, माइनस यहाँ पे क्या है दोस्तों टू है, होल स्क्वायर प्लस, अब यहाँ पे दोस्तों क्या है फोर है, माइनस, देखो यहाँ पे माइनस थ्री है, माइनस थ्री लेंगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस थ्री होल स्क्वायर। अब आप इसे सॉल्व करोगे तो कभी भी अगर आपको कोई भी दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालना है तो दोस्तों इसी तरह से अंडर रूट में लेके आपको निकालना है। अब आप आगे सॉल्व कर सकते हो वन स्क्वायर, then दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा माइनस थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, और यहाँ पे दोस्तों सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन। तो फाइनली अगर आप इसे प्लस करते हो, प्लस करके मुझे बताओ कि आंसर कितना आता है, फिफ्टी नाइन आता है, क्या आता है अंडर रूट ऑफ, मुझे प्लीज कमेंट करके बताना, जिससे मुझे भी अच्छा लगेगा कि आप चीजों को कवर करते जा रहे हो। देखो एक कॉन्सेप्ट मैंने आपके दिमाग में बिठा दिया, डिस्टेंस फॉर्मूला। मैं चाहता हूं कि मेरा कोई भी स्टूडेंट्स जब आगे चले तो उसे सब चीजें पहले से ही अच्छे से समझ में आए, उसे ऐसा नहीं कि कोई बोले यार ये तो ट्वेल्थ में था, मैं सब चीजें आपके लिए लेकर आया हूं। देखो यहाँ पे डायरेक्शन कोसाइन जो आपने लाइन और प्लेन इस लेसन में पढ़ा था, वेक्टर्स में भी आपने पढ़ा था लास्ट में डायरेक्शन कोसाइन ये सब। तो सबसे पहले मेरे लिए आप बस याद कर लो कि डायरेक्शन कोसाइन मतलब क्या होता है दोस्तों, डीसीएस। बस याद रखना, इन शॉर्ट याद रखना डीसीएस। एंड इसको हम डिनोट करते हैं small L small M small N से। ये आपने अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लिया, small L small M small N. And दोस्तों इसके बाद यहाँ पे अब देखो यहाँ पे कुछ फॉर्मुलेज हैं। यहाँ L equal to cos alpha, और ये अल्फा जो एंगल है दोस्तों एक्स एक्सिस के साथ बनता है। एम इक्वल टू दोस्तों क्या आएगा cos beta, and N equal to दोस्तों क्या आएगा कॉस ग्यामा। अब दोस्तों यहाँ पे ये L square M square N square which is equal to one होता है। वैसे ही दोस्तों cos square alpha cos square beta cos square gamma which is equal to one. तो ये कुछ नोटेशंस आपको बस याद होने चाहिए। ओवरऑल बस आप याद रखो डायरेक्शन कोसाइन मतलब L M N. Direction ratios मतलब डीआरएस हम इसे बोलते हैं, इन शॉर्ट हम इसे क्या बोलते हैं दोस्तों डीआरएस। डीआरएस डीआरएस बीच बीच में आएगा, तो जिसे हम लेटर ए बी सी से डिनोट करते हैं, याद रखना। बस कहीं पे डीआरएस आया तो ए बी सी याद रखना, कहीं पे डीसीएस आया तो एल एम एन याद रखना। अब दोस्तों यहाँ पे हम एल एम एन याद रखना दोस्तों, जैसे ये देखो ये आपका क्या है एल एम एन, आपको पता है ये क्या आपका डीसीएस है जो बाजू में है। हमेशा डीआरएस उसको प्रोपोर्शनल होता है, मतलब उसके नीचे होगा, यहाँ पे ए आएगा, यहाँ पे बी आएगा, यहाँ पे सी होगा।
हमेशा उसको डिवाइड होगा। अब दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे L equal to एक और फॉर्मूला है डीसीएस का, under root of A square plus B square plus C square. तो कभी भी अगर आपको डीसीएस पता है, एबीसी पता है, तो आप एल निकाल सकते हो। सेम यहाँ पे एम इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, बी अपॉन, ये भी आपने ट्वेल्थ में पढ़ा है, A square plus B square plus C square. बहुत जरूरी है सब चीज, अभी आपको आगे आएगा और बहुत अच्छा लेसन है ये। सी इक्वल टू मतलब N equal to C upon A square plus B square plus C square. ठीक है, आपने इतनी सारी चीजें पढ़ ली। देखो इसके अंदर से ये याद कर लो, ये याद कर लो, ये नहीं करे तो मैं सब में बता दूंगा, ये सब आपने पढ़ लिया। अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों, अगर सपोज यहाँ पे लाइन दिया है और इस लाइन के हमें दोनों कोऑर्डिनेट्स पता है, ये वाला ही पता है, ये वाला ही पता है, फॉर एग्जांपल पीक्यू सेगमेंट के, और हमें क्या निकालना है दोस्तों, इसका डीआरएस निकालना है। तो बहुत इजी है, आप क्या करो पता है, इसमें से इसको माइनस कर दो, जैसे x two minus x one, तो आपको ए, ए मिल जाएगा। Then दोस्तों यहाँ पे बी निकालने के लिए आप क्या करोगे, y two minus y one, और दोस्तों सी निकालने के लिए क्या आएगा, z two minus z one. आपको आराम से एबीसी का वैल्यू मिल जाएगा। तो प्लीज ये वाला पार्ट अपने दिमाग में बिठा लो अच्छे से कि कभी भी अगर कोई भी सेगमेंट का डीआरएस निकालना तो उसके दोनों एंड पॉइंट पता होने चाहिए। जैसे ये three comma four comma five है, ये फाइव है, कॉमा सिक्स कॉमा नाइन है, तो यहाँ पे पहला थ्री था, यहाँ पहला फाइव है, तो फाइव माइनस थ्री यहाँ पे क्या आएगा टू, तो ए का वैल्यू क्या हो गया टू। अब दोस्तों इसके बाद आगे चलते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों एंगल बिटवीन टू लाइंस, ये भी हमने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा है। तो देखो आपको पता है एल एल एम एम दो लाइन है ना दोस्तों, N sorry M M plus N N आपने पढ़ा है। सपोज ये दो लाइन है, इसके बीच का हमें एंगल्स निकालना है, तो समझो दोनों लाइन का हमें डीसीएस पता है, तो अगर मुझे एंगल निकालना है तो कॉस थीटा इक्वल टू, अब बस याद रखो नौ और दो क्या होता है ग्यारह, ग्यारह के बाद एक क्या आता है बारह, तो ट्वेल्व ट्वेल्व याद रखो आपका काम हो जाएगा, ट्वेल्व ट्वेल्व याद हो गया। अब दोस्तों इसके बाद यहां पे भी फॉर्मूला है, अगर सपोज आपके पास डीसीएस नहीं है, आपके पास डीआरएस है, तो भी आप याद कर सकते हो दोस्तों, A A plus B B plus C C. अब दोस्तों यहाँ पे अंडर रूट ऑफ और यहाँ पे भी अंडर रूट ऑफ, पहले वाले लाइन का A one square B one square plus C one square, दूसरे वाले लाइन का ए टू बी टू का स्क्वायर और सी टू का स्क्वायर। यहाँ पे ट्वेल्व, यहाँ पे भी ट्वेल्व, यहाँ पे भी ट्वेल्व। कितना इजी तरीके से आपको याद करवा दिया। तो प्लीज आप ऐसे ही याद रखो, आपको इसी तरह से स्टडी करना है तो आपका बहुत अच्छे से सब चीजें हो जाएगी। अब देखो प्लेन, प्लेन के लिए क्या-क्या चीजें नेसेसरी है आपके लिए, सब चीजें मैं बता दे रहा हूं। देखो प्लेन का जनरल फॉर्म क्या होता है, A x B y plus C z plus D which is equal to zero. देखो दोस्तों इसमें ए बी सी जो है ना वो डीआरएस है और डी जो है वो नॉर्मल से है। तो यहाँ से ये सब चीजें आपको समझ में आ गई। Equation of plane passing through point, अगर समझो ये वाला प्लेन किसी पॉइंट से पास हो रहा है तो उसे हम लिखते टाइम कैसे लिखेंगे, ए, देखो यहाँ एक्स है ना तो एक्स लिखना है माइनस ये वाला एक्स वन, फिर क्या आएगा B Y minus Y one plus C Z minus Z one which is equal to zero, direct D मत लिखना। Then दोस्तों general equation of plane passing through origin, suppose ये ओरिजिन से पास हो रहा है, किसी पॉइंट से नहीं पास हो रहा है, यहाँ पे ओरिजिन है जीरो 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 है, तो ये क्या हो जाएगा A x plus B Y plus C Z which is equal to zero. तो देखो एक ओरिजिन याद रखना, पासिंग थ्रू पॉइंट याद रखना ये। अब दोस्तों यहाँ पे पर लेंथ ऑफ, ये बहुत सारे सम के बीच में यूज होगा आगे, जब मैं स्पीयर कराऊँगा, स्पीयर के साथ मैं प्लेन ले लूँगा, तो उस टाइम पे आपको ये नहीं होना चाहिए यार मेरे को तो ये पता ही नहीं है। The length of the perpendicular from point, from point, point हमें पता है ऑन द प्लेन, मतलब यहाँ पे सपोज ये एक प्लेन है और ये लेंथ ऑफ पर, यहाँ पे एक पॉइंट है, इसके बीच का परपेंडिकुलर मुझे निकालना है। तो देखो प्लेन का इक्वेशन दिया तो आप इजीली निकाल सकते हो, पी इक्वल टू जो भी प्लेन का इक्वेशन दिया है दोस्तों, वहाँ एक्स की जगह पे ये वाला पॉइंट पुट कर दो एक्स वन, बी वाई की जगह पे वाई वन, सी की जेड की जगह पे जेड वन और अपॉन डी, अपॉन दोस्तों under root of A square B square और सी स्क्वायर, जो भी डीआरएस है उसका स्क्वायर ले लो। तो प्लीज ये फॉर्मूला याद रखना, वहाँ पे जब मैं यूज करूँगा तो आपको करने आना चाहिए। और सभी फॉर्मूलेस को एक एक बार वीडियोस को रोक रोक के खुद से लिखो और then उसके बाद आप देखो कि आपको ये सब चीजें याद है कि नहीं याद है। अब दोस्तों यहाँ पे पासिंग थ्रू द पॉइंट, अगर आपको इक्वेशन ऑफ लाइन निकालना है, ये भी आपका ट्वेल्थ क्लास का फॉर्मूला है, आपको इक्वेशन ऑफ लाइन निकालना है तो आप अगर आपका इक्वेशन ऑफ लाइन दो पॉइंट से पास हो रहा है, मतलब सॉरी एक पॉइंट से पास हो रहा है और आपको डीआरएस पता है, तो आपका वो इक्वेशन क्या आएगा। तो दोस्तों आपको अगर सपोज सबसे पहले डीआरएस अगर पता है तो आप नीचे लिख दो डीआरएस ए बी सी, और अगर आपको एक पॉइंट पता है तो कैसे लिखोगे, x minus x one, y minus y one and z minus z one. तो इससे आपको ये कार्टेशियन फॉर्म में उसका इक्वेशन मिल जाएगा। आप बस दिमाग में रखना, कभी भी अगर मैं कोई भी सम सॉल्व कर रहा हूँ, अगर कोई भी लाइन एक पॉइंट से पास हो रही है उसका डीआरएस मुझे पता है तो उसका इक्वेशन इस वाले फॉर्मूले से बनेगा। अगर हमारी लाइन ये दो पॉइंट से पास हो रही है तो दोस्तों उसका फॉर्मूला ऊपर वाला तो सेम आएगा, x minus x one, y minus y one, z minus z minus z one. अब दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको पता है डीआरएस आता है और डीआरएस थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया कि कैसे निकालते हैं। देखो स्टार्टिंग में ही बताया, देखो दो पॉइंट्स पता है तो डीआरएस क्या करेंगे, इसमें से इसको माइनस करेंगे, तो सेम वहाँ पे भी वही होने वाला है। सेम वहाँ पे देखो x two minus x one होगा, तो देखो एक्स टू सेम यही फॉर्मूला है, बस यहाँ ए की जगह चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या आएगा y two minus y one और यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा z two minus z one.
प्लीज जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, चेक कर सकते हो यार टाइम, बहुत अच्छा लगेगा मुझे। और जितना हो सके नीचे बहुत अच्छा अच्छा कमेंट करना कि मुझे बहुत अच्छा लगे। अब दोस्तों इसके बाद एक क्वेश्चन है जो इस टॉपिक से रिलेटेड आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि देखो find the spherical polar and cylindrical coordinate of the point. हमें ये पॉइंट समथिंग दिया है, देखो ये तीनों पॉइंट में कहीं भी आपको एंगल्स नहीं दिख रहा है तो समझ जाना ये कार्टेशियन फॉर्म है, इसलिए मैंने x one y one z one ले लिया। अब आपको क्या करना है, पहले spherical polar coordinate find out करना है। कौन सा? स्फेरिकल पोलार कोऑर्डिनेट। तो दोस्तों स्फेरिकल पोलार कोऑर्डिनेट्स के लिए मैंने कुछ आपको दिया हुआ है, बाजू में आप देख लो। देखो ये वाला स्टेप आपको फॉलो करना है। स्फेरिकल पोलार के लिए आपको सबसे पहले ये वाला R square which is equal to x square plus y square plus z square, तो मतलब r equal to under root of x square plus y square plus z square. Then r equal to यही वाला सेम, एक्स का वैल्यू कितना है दोस्तों वन, वन का स्क्वायर, वाई का वैल्यू कितना है वन, इसका भी वैल्यू क्या है one, then r equal to under root of one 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 three हो जाएगा। तो ये आर का वैल्यू पता चल गया, क्योंकि आपको पता है कि स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स क्या होता है, पहला आर होता है, then दोस्तों थीटा होता है, then दोस्तों फाई होता है। तो आर तो हो गया। अब आपको क्या करना है, इस वाले फॉर्मूले से थीटा निकाल लेना है। तो देखो मैं यहाँ पे कॉस थीटा का फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, cos theta which is equal to z by r. अब दोस्तों यहाँ पे देखो cos theta equal to, yes what is z, z one है, आर का वैल्यू हमने निकाल लिया दोस्तों कितना है रूट थ्री है। Then दोस्तों यहाँ पे कॉस, सॉरी यहाँ पे theta which is equal to cos inverse one upon root three. अब दोस्तों कॉस के टेबल में अगर आप जाके चेक करोगे तो वन अपॉन रूट थ्री किसी का भी वैल्यू नहीं आता, वन अपॉन रूट थ्री। तो आपको ये कैल्सी में चेक करना होगा। तो कैल्सी में आप चेक करोगे तो फिफ्टी फोर पॉइंट समथिंग आपको वहां पे आएगा आंसर, जो भी आएगा आप कैल्सी में देख लेना इसका आंसर। Then अब दोस्तों आपको ये दूसरा वाला भी मिल गया, पहला वाला मिल गया, अब लास्ट आपको फाई निकालना है। फाई निकालते टाइम आप क्या करोगे दोस्तों, फाई निकालते टाइम आप कौन सा वाला फॉर्मूला यूज करोगे, टेन फाई वाला। तो देखो यहाँ पे टेन फाई इक्वल टू क्या है, वाई बाय एक्स। तो यहाँ फाई इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, tan inverse y by x. तो यहाँ पे फाई इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, tan inverse, yes what is y, one है, एक्स भी वन है, मतलब वन। और फाई के टेबल में, टेन के टेबल में वन किसका वैल्यू आता है दोस्तों, पाई बाय फोर का। तो ये पाई बाय फोर तो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ। तो फाइनली मुझे स्फेरिकल पोलार कोऑर्डिनेट मिल गया। स्फेरिकल पोलार कोऑर्डिनेट में पहले आर लिखते हैं, फिर थीटा लिखते हैं, फिर क्या लिखते हैं दोस्तों, फाई। तो फाइनली मुझे मिल गया आर कितना है, अंडर रूट थ्री। ये थीटा जो भी आपका आएगा फिफ्टी फोर पॉइंट समथिंग जो भी होगा वो आप लिख देना। Then phi का वैल्यू कितना आया दोस्तों, पाई बाय फोर हो गया। इस तरह के क्वेश्चन अभी तक एग्जाम में पूछे नहीं गए हैं, ज्यादा नहीं पूछे जाते, पर फिर भी हमारे टॉपिक में है तो दोस्तों हमें सॉल्व करना चाहिए। एक भी टॉपिक आपको स्किप नहीं करना चाहिए, कभी कभार एग्जाम में आ सकता है। अब दोस्तों आपको cylindrical coordinate सॉल्व करना है, तो उसके लिए आपको ये स्टेप फॉलो करना है। तो सबसे पहले देखो X square plus y square. तो यहाँ पे देखो दोस्तों ये स्क्वायर का वहां पे जाएगा तो root x square plus y square, सब मैंने आपके लिए बहुत इजी कर दिया है। अब देखो दोस्तों एक्स और वाई आपको पता है वन है, यहाँ पे भी वन है, तो फाइनली यहाँ पे क्या आएगा रूट टू। तो यहाँ रो का आंसर आपका क्या आएगा रूट टू। इसे आप कुछ भी बुला सकते हो, जो आप इसको प्रोनाउंस करते हो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरा स्टेप आपको क्या निकालना है, tan phi equal to y by x. तो यहाँ फाई इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, tan inverse y by x. तो यहाँ पे फाई इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, टेन इनवर्स, यस वाई कितना है वन, एक्स कितना है वन, तो फाई इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, टेन इनवर्स वन। और फाई इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, टेन इनवर्स वन मतलब कितना होता है पाई बाय फोर। ये भी हो गया। अब दोस्तों इसके बाद तीसरा जेड, जेड इक्वल टू कितना है दोस्तों वन, तो जेड इक्वल टू वन आ जाएगा। जेड इक्वल टू जेड होता है मतलब जेड इक्वल टू वन। तो फाइनली अगर आप इसका आंसर लिखोगे तो इसके आंसर में पहले ये आएगा, दूसरे नंबर पे इसके आंसर में क्या आएगा दोस्तों फाइव आएगा, एंड तीसरे नंबर पे जेड आएगा। तो जो भी वैल्यूज आए हैं आप यहाँ पे लिख दो, तो ये आपका ये भी हो गया। तो इस टाइप का मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व करा दिया। अब देखो ये वाले क्वेश्चन आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसलिए मैं भी ये क्वेश्चन लेकर आया हूं, बाकी कोई दिक्कत नहीं। देखो यहाँ पे क्या करना है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट निकालना है, और इस तरह से क्वेश्चन पूछा है। अब देखो हमारे पास दो, ये पहला हमें पता है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, then हमें पता है स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में आर होता है, then theta होता है, then phi होता है, then दोस्तों हमें रो, फिर यहाँ पे हमें इसके बाद यहाँ पे थीटा, सॉरी थीटा लिखो, यहाँ पे दोस्तों फाई एंड then Z. देखो ना अभी हमने थोड़ी देर पहले ही किया, देखो ये, तो ये भी हमें पता है। तो मुझे बताओ कि ये कौन से टाइप का है। देखो यहाँ पे पहले कुछ दिख रहा है तो ये दोनों में से हो सकता है, then यहाँ पे देखो थीटा वाला वैल्यू है, ये दोनों भी हो सकता है। पर यहाँ वाला अगर ये यहाँ पे जेड का वैल्यू होता है, जैसे वन टू होता तो वो cylindrical coordinate है, पर अगर यहाँ पे दोस्तों देखो यहाँ पे थीटा वाला ही वैल्यू है तो समझ जाना ये कौन सा है, स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट है। तो फाइनली are का वैल्यू क्या है दोस्तों टू, थीटा का वैल्यू क्या है दोस्तों पाई बाय थ्री, एंड दोस्तों फाई का वैल्यू क्या है दोस्तों पाई बाय फोर। तो ये आपने लिख दिया। अब ये देखो स्टार्टिंग का फॉर्मूला है, हमें क्या करना है, स्फेरिकल वाला जो फॉर्मूला है x equal to y equal to z equal to, हमें किसमें चाहिए, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में चाहिए। तो जस्ट यहाँ आर का वैल्यू देखो मैंने रखा, थीटा की जगह पे मैंने थीटा के वैल्यूज रखे। अब इसे सॉल्व कर दो, अब आप इसे सॉल्व करो, जो भी आंसर आएगा वो आपका आंसर होगा। अब आपको देखो ये टू ऐसी है, अब यहाँ पे पाई बाय थ्री है, पाई बाय थ्री मतलब कितना होता है दोस्तों, देखो पाई मतलब कितना होता है वन एटी, उसको थ्री से डिवाइड करो सिक्सटी, साइन सिक्सटी कितना होता है दोस्तों under root three by two, cos forty five कितना होता है दोस्तों वन अपॉन रूट टू। अब ये पूरे को सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप इसे भी इसे भी, तो इस तरह से आप कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट कर सकते हो। तो आपके एग्जाम में एक बार पूछा गया था इसलिए मैंने दिया। तो ओवरऑल मैंने सब कुछ लिख दिया, बहुत अच्छे से आपका लेक्चर कंप्लीट करा है। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।